आज का हमारा ये वीडियो बड़ा ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम बात करेंगे हमारे भोजपुरिया सुपरस्टार्स की होम मिनिस्टर यानि कि उनकी पत्नियों के बारे में उनके वाइफ्स के बारे में आप में से जादा दर्शक ये नहीं जानते कि भ यानि कि भोचपुरी स्टार्स की जो पत्निया है उनके नाम क्या है क्योंकि ये भोचपुरी सुपस्टार की पत्निया ज्यादा लाइम लाइट में रहती नहीं है अपने काम से काम रखती है और गाहे बगाहे किसी मौके पर वो सामने आ जाती है तो चलिए पहले शुरुवात करते हैं मनोज तिवारी से जी हाँ सुपस्टार मनोज तिवारी की पत्नी का नाम है रानी मनोज तिवारी और उनकी पत्नी रानी का तलाग हो चुका है वो दोनों साथ नहीं रहते लेकिन मनोज के जीवन से रानी के जाने के बाद मनोज ने कभी कोई दूसरी शादी नहीं की और अब रुख करते हैं रवी किशन का रवी किशन की पत्नी का नाम है प्रिती प्रिती लाइम लाइड से दूर अपने बच्चों को घर में समालती है और अपने पती रवी किशन के लाइफ में उनके सपोर्ट सिस्टम की तरह है अब बात करते हैं दिनेज लालियाद और निरहुआ की तो दिनेज लालियाद और निरहुआ की पत्नी का नाम मंसा है मनसा आज तक मीडिया के सामने कभी नहीं आए लाइम लाइट में कभी नहीं आए नहीं वो कभी निरहुआ के फिल्मी सेट पर दिखाए दी नहीं उनके फिल्मों के प्रीमियर पर दिखाए दी नहीं उनके किसी भी फंक्शन में यानि कि जो फिल्मी फंक्शन होते हैं उसमे दिखाए दी वो पूरी तरह से अपने आपको अपने घर के कार्यों साथ ही निरहुआ की माता और निरहुआ के बच्चों को अपने आपको पूरी तरह से समर्पित कर चुकी हैं और अब बात करते हैं खेसारी लाल यादों की तो साथ ही उनकी पत्नी चंदा भी कुछ कम नहीं है लेकिन ये बात और है कि ये भी भोजपुरी की हर सुपरस्टार की पत्नियों की तरह अपने आपको बहुत ही सीमित काईरे में रखती हैं जादा पार्डी में नजर नहीं आती आपने इन्हें जादा तर अपने बच्चो पर ही देखा होगा वो भी मीडिया के सामने कभी वो ओन कैमरा बात करते नजर नहीं आती लास्ट बद नौत दलीस्ट अब हम बात करते हैं पवन सिंग की पवन सिंग ने पूरे तीन वार शादी की है और उनकी पहली पत्नी का नाम है रीना रानी जिनसे उनका तलाक हो जो अब इस दुनिया में ही नहीं है उनकी तीसरी पत्नी का नाम है जोती सिंग जो आज कल सोशल मीडिया पे बहुत ही छाई रहती है उनसे जुड़ी हर खबर पवन सिंग के फैंस जानना चाहते हैं तो यकीन है भोचपूरी के सुपस्टार से जुड़ी और उनकी पत्नि से जुड़ी ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलिए